Hello friends, mechanical engineering classes में आपका स्वागत है। Pressure एंड इट्स मेजरमेंट के बारे में हम पिछले video में पढ़ रहे थे, तो इस video में हम पढ़ेंगे pressure measuring instrument के बारे में, हमारे कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट यूज़ किए जाते हैं pressure को मेज़र करने के लिए। तो आइए देखते हैं इंट्रोडक्शन इस चैप्टर का। Introduction. There are many techniques used for the measurement of pressure and vacuum. Instrument used to measure pressure are called pressure gauge. तो हमारी बहुत सी टेक्निक है जो pressure को मेजर करने के लिए यूज की जाती हैं। जो हमारी मेन जो टेक्निक है वो हम पढ़ेंगे यहाँ पे, मतलब जो इंस्ट्रूमेंट है वो हमारा है Barometer, मैनोमीटर, इन सब के बारे में हम पढ़ेंगे। तो इसमें दिया हुआ है manometer are used for the measurement of very low pressure as well as vacuum specially in hydraulic laboratories. तो जो हमारा मैनोमीटर होता है वो क्या होता है, हमारी hydraulic लेबोरेटरीज में यूज़ किया जाता है pressure, वेरी लो pressure को मापने के लिए। तो दोस्तों आइए पढ़ते हैं Barometer के बारे में। तो जैसा कि हम जानते हैं बार मीन्स क्या होता है, बार मीन्स हमारा होता है pressure. तो ऐसा डिवाइस जो pressure को मेज़र करे उसे हम क्या कहेंगे, Barometer. तो Barometer का यूज़ क्या होता है, pressure को मेज़र करने के लिए। आइए देखते हैं कि Barometer को किसने खोजा था या किसने बनाया था। तो Barometer जो है mid in the seventeenth century, मतलब सत्रहवीं शताब्दी के मध्य में जो हमारे इटालियन साइंटिस्ट थे टॉर्सेली, उन्होंने क्या किया था, एटमॉस्फेरिक pressure को मापने के लिए, मतलब जो एटमॉस्फेरिक pressure को मेज़र करने के लिए एक डिवाइस बनाया जिसे क्या कहा गया, Barometer. तो जैसा कि यहाँ पे दिया हुआ है, barometer device used to measure atmospheric pressure. तो जो हमारा Barometer होता है वो क्या करता है, एटमॉस्फेरिक pressure को मेज़र करने का काम करता है। Because, because जो हमारा एटमॉस्फेरिक pressure होता है वो क्या करता है, सी लेवल, समुद्र तल की ऊंचाई एबव और बिलो, समुद्र लेवल के एबव और बिलो जो क्या होता है वो हमारा क्या होता है, एटमॉस्फेरिक pressure वेरी करता है। तो जो हमारा Barometer है वो मेनली क्या है, एटमॉस्फेरिक pressure मेजर करने के लिए बनाया गया था। There are two main types barometer. तो जैसा कि यहाँ पे दिया हुआ है, हमारे Barometer कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के, मरकरी और एनरॉइड। तो जो हमारा मेनली जो यूज हमारा Barometer होता है वो क्या होता है, मरकरी Barometer का यूज़ होता है। तो अब देखते हैं मरकरी Barometer के बारे में क्या दिया हुआ है। In the mercury barometer, atmospheric pressure balances a column of mercury, the height of which can be precisely measured to increase their accuracy. Mercury barometer are often corrected for ambient temperature and for local of gradient, value of gradient. तो जैसा कि हम जानते हैं P equal to हमारा क्या होता है, P equal to होता है rho H G, rho H G होता है। तो आइए हम देखते हैं, एक हमारी एक ग्लास की ट्यूब होती है जिसमें हमारा क्या होता है, मरकरी पूरा फिल होता है, मरकरी भरा होता है इसमें।
तो ये ट्यूब हमारी क्या होती है, एक तरफ से खुली होती है एंड एक तरफ से क्या होती है, क्लोज होती है। एक तरफ से ओपन, एक तरफ से क्लोज होती है, हमारी ये ट्यूब होती है। तो इस ट्यूब को जहाँ हमें pressure मेज़र करना है, जैसे इस कंटेनर में जो है कि भरा हुआ है लिक्विड, अगर इस कंटेनर में हम इस ट्यूब को क्या करेंगे, उल्टा करके, जो हमारा क्लोज साइड है उसको क्या करेंगे ऊपर, और जो ओपन साइड है उसको क्या करेंगे नीचे, ऐसे रख देंगे। तो जो हम तब हम देखते हैं कि हमारा जो मरकरी होता है ये क्या होता है, ऊपर से कुछ वैक्यूम क्रिएट करता है। जैसा कि आपको यहाँ दिख रहा होगा, यहाँ पे क्या क्रिएट किया इसने, यहाँ पे वैक्यूम क्रिएट किया। मतलब जो मरकरी हमारा है, जो मरकरी पूरा फिल था इस, इस इसमें ट्यूब में, वो क्या हुआ, वो नीचे चला गया। तो यहाँ पे हमारा क्या क्रिएट हो गया, वैक्यूम। और जितनी हाइट तक हमारा लिक्विड रहता है, ये हमारी क्या, ये जो हमारी कौन सी हाइट है, ये हमारी एच हाइट है। एच हाइट मतलब मरकरी की हाइट। और जो हमारा एच होता है, H varies with atmospheric pressure, मतलब जहाँ हमारा एटमॉस्फेरिक pressure जैसा होगा उसके साथ हमारा एच वेरी करेगा। तो लेकिन अगर एटमॉस्फेरिक pressure हमारा सेम है तो हमारा क्या होगा, एच सेम रहेगा, चाहे हम कितनी भी लंबी ट्यूब ले लें, उसमें कितना भी मरकरी भर दें, लेकिन जो हमारा एच रहेगा वो क्या रहेगा, अगर एटमॉस्फेरिक pressure सेम है तो हमारा एच भी उतना ही रहेगा, चाहे ट्यूब कितनी भी लंबी हो जाए। ठीक है, तो आइए इसके डेरिवेशन के बारे में तो आइए देखते हैं Barometer से pressure को कैसे मेज़र किया जाता है। तो जैसा कि आपको दिख रहा होगा, एच जो हमारा है, एच की वैल्यू कितनी आती है, 760 एम एम, यह हमारा क्या आता है, 76 सेंटीमीटर। तो सबसे पहले पी ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 760 M M of mercury column, ये तो हमारी पी ए की वैल्यू आ गई। फिर 1 M M of H G equal to 1 torr होता है, तो पी ए एटमॉस्फेरिक pressure हमारा क्या आ गया, 760 टॉर। लेकिन जो हमारा टॉर है वो क्या है, हमारी एस आई यूनिट नहीं है। तो जो हमारा एटमॉस्फेरिक pressure आता है उसको हम क्या करते हैं, उसको हम एस आई यूनिट में मेज़र करते हैं। तो एस आई यूनिट में मेज़र करने के लिए हमें क्या क्या चाहिए होगा, एच रो जी, ये तीन चीज़ें हमें चाहिए होंगी। तो जैसा कि आपको यहाँ से एच दिया हुआ है, एच कितना है, 760 एम एम दिया हुआ है, तो मीटर में कितना हो जाएगा, 0.76 मीटर, ये हो गया। रो हमारा कितना दिया हुआ है, रो हमारा दिया हुआ है 13,600 के जी पर मीटर क्यूब। ये रो किसका है, ये रो किसका है, मरकरी का, और ये हाइट किसकी है, मरकरी की। जी की वैल्यू दिया हुआ है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, और इसकी ये वैल्यू हो गई रो की और एच की वैल्यू। तो हमने क्या किया, तीनों वैल्यू उठा के यहाँ पुट कर दिया, तो हमारा निकल के क्या आया, 1.013 into ten to power five newton per metre square. ये हमारी क्या आ गई, एस आई यूनिट। और क्या हो गया, P equal to one point one point zero one three ten to power five pascal, क्योंकि हमारा क्या होता है, 1 newton per metre square equal to 1 pascal. तो यही हमारा क्या निकल के आ गया, एटमॉस्फेरिक pressure. तो ये था कि Barometer से हम कैसे pressure को मेज़र करते हैं।
अगर हमारा एटमॉस्फेरिक pressure वेरी करेगा तो हमारा एच वेरी करेगा, एच वेरी करेगा तो हमारा एटमॉस्फेरिक pressure वेरी करेगा। तो हम यहाँ से निकाल सकते हैं जितनी भी हमारी एच की वैल्यू होगी। ये दोनों चीज़ें तो हमारी कांस्टेंट रहेंगी और एच की वैल्यू अगर वेरी कर रही है तो एच की वैल्यू हम इसमें जो निकाल लेंगे। तो ये हमारा क्या आ गया, पी ए टी एम। तो दोस्तों अभी तक हमने पढ़ा Barometer के बारे में, आइए हम पढ़ते हैं मैनोमीटर के बारे में। मैनोमीटर हमारा क्या होता है? तो manometers are used to measuring pressure by balancing the fluid column of the against the another fluid column of known specific gravity. Manometers can be classified. तो मैनोमीटर का यूज़ हम कैसे करते हैं? तो जो लिक्विड होता है दोनों की स्पेसिफिक ग्रेविटी हमें पता होती है, हम उन दोनों कॉलम को इक्वल करके क्या करते हैं, pressure को मेज़र कर लेते हैं। तो मैनोमीटर कैन बी क्लासिफाइड। तो मैनोमीटर क्लासीफाई क्लासिफिकेशन देख लेते हैं कि सिंपल मैनोमीटर और माइक्रो मैनोमीटर। जो सिंपल मैनोमीटर है वो दो प्रकार का होता है, piezometer और यूट्यूब मैनोमीटर। और जो हमारा सिंगल कॉलम मैनोमीटर होता है वो क्या होता है, वर्टिकल होता है एक, एक तो इंक्लाइंड। ये हमारे हमको चार प्रकार के मैनोमीटर्स पढ़ने हैं। तो आइए हम एक एक के बारे में पढ़ना शुरू करते हैं। तो PIEZOmeter क्या होता है? PIEZOmeter एक ट्यूब होती है हमारी, जहाँ पे हमें pressure को जिस भी पाइप या वेसल के pressure को हमें मेज़र करना होता है वहाँ कर क्या कर देते हैं हम, ये ट्यूब लगा देते हैं और pressure को मेज़र कर लेते हैं। तो आइए देखते हैं कि फिगर से आइए समझते हैं pressure को कैसे मेज़र किया जाता है। तो हमारा लिक्विड क्या है, एच हाइट तक ऊपर चढ़ गया। तो हम कैसे pressure का फॉर्मूला हमको जैसे कि पता ही है, रो जी एच, ये क्या हमको पता है। तो इसमें फ्लूइड की डेंसिटी हमको पता होगी कि कंटेनर में कौन सा फ्लूइड भरा है, उसकी डेंसिटी क्या है। जी की वैल्यू हमें पता ही है। तो जितनी हाइट तक हमारा फ्लूइड उस ट्यूब में चढ़ा है तो उस हाइट को हम मेज़र करके क्या कर सकते हैं, pressure को मेज़र किया जा सकता है। यही इसका सिंपल फॉर्म होता है। सबसे सिंपलेस्ट मैनोमीटर हमारा ये है piezometer. तो P बराबर एच रो जी। हमने क्या किया, एच को मेजर कर लिया कि हमारे ट्यूब में कितनी हाइट तक लिक्विड चढ़ा है, तो रो हमें लिक्विड का पता ही होगा या फ्लूइड का, और जी हमें पता ही होगा। तो हम क्या कर सकते हैं, pressure को वहाँ मेज़र कर सकते हैं कि हमारे सेंटर पे, कंटेनर के सेंटर पे कितना pressure लग रहा है।
तो जैसा कि यहाँ आपको फॉर्मूला भी दिया हुआ है P equal to D H G. तो दे जहाँ से हम जहाँ क्या हो गया, डी इक्वल टू हमारा डेंसिटी हो गया, एच इक्वल टू क्या हो गया, height of liquid in piezometer from the centre of pipe. H हमारी हाइट को हम मेजर कर लेंगे और जी, जी हमारा क्या है, एक्सीलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। तो हम क्या कर सकते हैं, एच को मेजर करके pressure को मेज़र कर सकते हैं। तो यही हमारा क्या होता है, Piezometer. तो सबसे सिंपलेस्ट मैनोमीटर हमारा क्या होता है, Piezometer. इसके बाद हम पढ़ेंगे यूट्यूब मैनोमीटर के बारे में। तो थैंक यू फ्रेंड्स हमारा ये video देखने के लिए, और अपडेटेड वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा इस video को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you friends for watching this video.